नमस्कार दोस्तों, आप सबों का मेरे YouTube channel में स्वागत है। आज मैं आप लोगों को दोस्तों बिहार ओपन बोर्ड की टेंथ के सिलेबस के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, जिन बच्चों ने भी दोस्तों माध्यमिक में BBOSE में एडमिशन लिया है, मतलब कि टेंथ क्लास में एडमिशन लिया है, तो उनको जो है सिलेबस को समझना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि जब तक आप सिलेबस को किसी भी दोस्तों एग्ज़ाम का सिलेबस आपको नहीं पता रहेगा तो आप एग्ज़ाम की तैयारी के कैसे करिए। यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, सारे विषय का सिलेबस दिया हुआ है, मैं एक एक करके आप लोगों को सब सब बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, जिन बच्चों ने भी दोस्तों बिहार ओपन बोर्ड में एडमिशन लिया है और अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, या जिनका भी एग्ज़ाम जो है आने वाला है टेंथ क्लास का, तो उन बच्चों के एक बार उन बच्चों के लिए एक बार मैं बता दूं दोस्तों, आप लोगों को जो है सिलेबस जो है जानना ज़रूरी है कि किस सब्जेक्ट से, मतलब किस सब्जेक्ट से कौन कौन क्वेश्चन, किस सब्जेक्ट में कौन कौन से क्वेश्चन रहते हैं। ठीक है दोस्तों, कौन कौन से क्वेश्चन से हम लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप लोगों को क्या है दोस्तों कि किसी भी सब्जेक्ट का जो है आप लोगों का सिलेबस जो है पता होना चाहिए। ठीक है, सिलेबस का मतलब होता है दोस्तों कि उसी सब्जेक्ट, उसी उसी टॉपिक से दोस्तों क्या है कि उसी सब्जेक्ट के टॉपिक से जो जो आप लोगों को दिया रहेगा आपको एग्जाम में क्वेश्चन किए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, सिलेबस आप लोगों को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो आशा कर आज तो दोस्तों आज की जो वीडियो है दोस्तों उन बच्चों के लिए जो टेंथ के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। ठीक है दोस्तों, मैं आज आप लोगों को दोस्तों टेंथ का जो पूरा सिलेबस है, सारे सब्जेक्ट का जो है सिलेबस आप लोगों को बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरुआत करते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए ऊपर में आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये बिहार विद्यालय मतलब दोस्तों बिहार मुक्त विद्यालय, मतलब कि ये बिहार ओपन बोर्ड, जिसको शॉर्टकट में BBOSE कहा जाता है। BBOSE द्वारा दोस्तों ये टेंथ क्लास के लिए क्या किया जाता है, ये जारी किया जाता है। ठीक है दोस्तों, पहला जो देख रहे हैं दोस्तों आप लोग विषय हमारा हिंदी है। हिंदी में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो सब्जेक्ट है गुल्ली डंडा, प्रेमचंद्र, बिहार एवं अठारह सौ संतावन की जनक्रांति, ये सारे जो है सब्जेक्ट हैं। ठीक है दोस्तों, आप लोग डिटेल से अपना पढ़ लीजिएगा। हिंदी में दोस्तों ये सारे जो है आप लोगों को एक्सरसाइज आप लोगों को पढ़ने हैं। इसी एक्सरसाइज से दोस्तों, इसी चैप्टर से आप लोगों को क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों दोस्त नीचे में दे दिया गया है, देखिए निबंध और पत्र लेखन और अनुवाद। ठीक है दोस्तों, आप लोगों से जो है एग्जाम में दोस्तों हिंदी के एग्जाम में जो पेपर में निबंध और पत्र लेखन अनुवाद भी आप लोगों से पूछे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब नीचे आइए दोस्तों, आप नीचे आप देख लीजिए। अब अब हमारा विषय जो है दूसरा जो विषय जो है अंग्रेजी। अंग्रेजी का क्या सिलेबस है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे धर्म जुद्धा सिंदबाद, ठीक है दोस्तों, सिंदबाद, ठीक है, the sailor, ये इस तरह से है, ठीक है दोस्तों। ये जो है हमारा इंग्लिश का सिलेबस है। आप नीचे में आइए दोस्तों, रीड एंड इंजॉय, ठीक है दोस्तों। आप लोगों को रीड, सॉरी दोस्तों, रीड थिंक एंड इंजॉय, ठीक है। ये इस तरह से दोस्तों क्या है, ये जो भी है रीड थिंक, यहाँ पे sphere the read the secret of word, यहाँ पे जो है दोस्तों ये जो है हमारा क्या है, ये जो है सब्जेक्ट है दोस्तों, मतलब कि जो भी बुक है हमारा, बुक का ये जो है सब्जेक्ट है। लिटिल गर्ल वेल, जो भी आप लोगों को ये जो बुक है, इन इस बुक में आप लोगों को क्या है इतने सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे और इसी सब्जेक्ट से आप लोगों को दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है दोस्तों। ये जितने भी सब्जेक्ट दिए हैं इसी सब्जेक्ट के अंदर से आप लोगों को क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब नीचे आइए दोस्तों, नीचे हमारा जो सिलेबस है वो संस्कृत का देख लीजिए दोस्तों। संस्कृत में क्या क्या चैप्टर आते हैं, कौन कौन से टॉपिक आते हैं, यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों। संस्कृत का कोड भी दिया हुआ है 204, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे वंदना पाठ, कर्मवीर कथा, इस तरह से हमारे ये जो सिलेबस है आप अपना डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब नीचे आइए दोस्तों, नीचे जो हमारा सिलेबस है वो हमारा भोजपुरी का है, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोगों ने भोजपुरी टेंथ में बहुत सारे बच्चे जो है अपना भोजपुरी रखते हैं, ठीक है दोस्तों, और बहुत सारे मैथिली भी रखते हैं अपना। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, कबीर के पद, पलटू दास के पद, जो भी है दोस्तों, प्राचीन बिहार के गौरव, ठीक है, इसके बारे में आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। अब नीचे में दोस्तों यहाँ पे भोजपुरी में ही है दोस्तों, यहाँ पे व्याकरण आचरण, व्याकरण वाला भी चरण, इसमें जो है व्याकरण से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं समाचार, समाचार लेखन, पत्र लेखन, अलंकार, इस सब से भी जो क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाएंगे। अब नीचे में आइए दोस्तों मैथिली, यहाँ पे विषय हमारा मैथिली। मैथिली में आप लोगों को क्या क्या पढ़ना है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं पद भाग, गद भाग, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे यह पढ़ना है, ठीक है। इस तरह से आप लोगों को मैथिली में ये सारे आप लोगों को टॉपिक पढ़ना है, इसी टॉपिक के जो है अनुसार आप लोगों को एग्जाम में मैथिली में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब आइए दोस्तों, आप गणित का देख सकते हैं। गणित में थोड़ा ज़्यादा सा है, अगर जिन लोगों ने भी गणित का विषय चुना है तो उन लोगों को थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। गणित जो है दोस्तों थोड़ा सा क्या है, हार्ड सब्जेक्ट है। अगर आप लोग समझ रहे हैं तो हार्ड सब्जेक्ट नहीं है, आसानी मानते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे जो है गणित नहीं रखते हैं क्योंकि उनको हार्ड मानते हैं। वो गणित जो है हार्ड नहीं है, आप लोग देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, तो पहला जो हमारा संख्या पद्धति पढ़ना है, दूसरा आप लोगों को चैप्टर पढ़ना है नियमांक ज्यामिति, तीसरा बीजगणित, फिर ज्यामिति ज्योमेट्री, फिर क्षेत्रमिति, मेंसुरेशन। उसके बाद दोस्तों नियामक ज्यामिति आप लोगों को पढ़ना है, उसके बाद सांख्यिकी <clears throat> और उसके बाद जो है दोस्तों प्रायिकता मतलब प्रोबेबिलिटी। ये इतने सारे चीज़ आप लोगों को जो है गणित में पढ़ने हैं, ठीक है। अब नीचे आइए दोस्तों, नीचे आप लोग देख सकते हैं विषय हमारा क्या विज्ञान है, उसका कोड जो 216 है। अब यहाँ पे देख सकते हैं भौतिक में आप लोगों को गति, बल, न्यूटन के गति, गुरुत्वाकर्षण, कार्य, ऊर्जा, प्रकाश, ध्वनि, विद्युत, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, ये सारी चीज़ें आप लोगों को भौतिक विज्ञान में पढ़ना है। और रसायन विज्ञान में पदार्थ की रचना, परमाणु संरचना, ये सारी चीज़ें पढ़ना है। जीव विज्ञान में खाद्य संसाधनों में सुधार, वर्गीकरण का आधार, कोशिका संगठन, ऊतक, जैव अणु वांशिकता, जैव विकास के बाद पर्यावरण, ठीक है दोस्तों। आप लोगों को मैं बता दूं दोस्तों, ये तीनों जो है सब्जेक्ट जो है एक ही आप लोगों का एक ही एग्जाम होगा विज्ञान, ठीक है दोस्तों। आप लोगों से अलग एग्जाम नहीं होगा। भौतिक, रसायन और जीव विज्ञान का एग्जाम जो है एक ही सब्जेक्ट में, किसमें, साइंस में, तीनों में, तीनों में हो जाएगा। तीनों जो है आप लोगों को साइंस में आ जाते हैं, मतलब कि साइंस का जो एक पेपर होगा तीनों में आप लोगों को सौ सौ नंबर का होता है, ठीक है दोस्तों। उसमें आप लोगों का अस्सी नंबर जो है आप लोगों को एग्जाम देना पड़ता है, बीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। अब चलिए दोस्तों, अब अब मैं आप लोगों को अब दोस्तों सामाजिक विज्ञान के बारे में बताता हूँ। सोशल साइंस विषय हमारा क्या है दोस्तों, सामाजिक विज्ञान, सोशल साइंस। इसमें आप लोगों को दोस्तों इतिहास, भूगोल और नीचे में आप लोग नीचे आइए दोस्तों, अर्थशास्त्र, राजनीतिक विज्ञान, ठीक है दोस्तों। ये चार टॉपिक से आप लोगों को क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो जैसे कि दोस्तों इतिहास में देख सकते हैं, आधुनिक काल में विश्व, यूरोप में राष्ट्रवाद, फिर विश्व में संघर्ष का युग, विश्व शांति का प्रयास, भारत में राष्ट्रवाद, ये प्रेस, संस्कृति, राष्ट्रवाद, इतने सारी चीज़ें, अर्थव्यवस्था, औद्योगिक व्यापार एवं भूमंडलीकरण, ठीक है दोस्तों। भूगोल में भारत का परिचय, भारत संरचना, भौतिक स्वरूप, भारत की अपवाह प्रणाली, भारत की जलवायु, संसाधन, प्राकृतिक एवं मनुष्य, कृषि, उद्योग, परिवहन, हमारा पड़ोसी देश, बिहार का भौगोलिक स्वरूप, मानचित्र अध्ययन, क्षेत्रीय अध्ययन, आपदाएं, उनका प्रबंधन, ये सारी चीज़ें आप लोगों से क्या है दोस्तों भूगोल में ये और इतिहास में इस तरह से पूछे जाएंगे। अब नीचे आइए दोस्तों, हमारा अर्थशास्त्र। अस्त्र अर्थशास्त्र में हमको जो दोस्तों जो पढ़ना है वो अर्थशास्त्र का परिचय, पहले अर्थ, अर्थ की भाषा, प्राकृतिक क्षेत्र, उत्पादन, यहाँ पे संसाधन, जनसंख्या, स्वास्थ्य, आवास, बेरोजगारी, गरीबी, कृषि, कृषक, मजदूरी, मजदूरों की समस्या, खाद्य सुरक्षा, अर्थव्यवस्था, राष्ट्रीय आय, मुद्रा, साख, हमारी वित्तीय, रोजगार सेवाएं, रोजगार सेवाएं, ये वैश्वीकरण, उपभोक्ता जागरण एवं संरक्षण, इतना चीज़ें जो है आप लोगों को अर्थशास्त्र में पढ़ना है। अब राजनीतिक विज्ञान में आप लोगों को दोस्तों मतलब कि पॉलिटिकल साइंस में आप लोगों को पढ़ना है समकालीन विश्व में लोकतंत्र, संविधान का निर्माण एवं महत्व, लोकतंत्र में चुनाव, लोकतांत्रिक अधिकार, सरकार, केंद्र एवं राज्य सरकार, बिहार में स्थानीय शासन, राजनीतिक दल, इतना चीज़ें आप लोगों को राजनीतिक शास्त्र में पढ़ना है, ठीक है। अब नीचे आइए दोस्तों, नीचे आप लोगों को योग एवं शारीरिक शिक्षा, ठीक है दोस्तों, विषय का नाम क्या है, योग एवं शारीरिक शिक्षा, ये जो कोड है दो सौ अठारह। यहाँ पे देखिए दोस्तों, शारीरिक शिक्षा का इतिहास, खेल प्रयोग प्रतियोगिता, टूर्नामेंट, खेल प्रशिक्षण विधियाँ, शारीरिक कक्षा एवं मनोविज्ञान, मनोवैज्ञानिक आयाम, खेल, एथलेटिक, योग, संतुलित आहार, प्राथमिक सहायता, राष्ट्रीय भाईचारा, ठीक है दोस्तों। इतना चीज़ आप लोगों को योग एवं शारीरिक शिक्षा में आप लोगों को पढ़ना है। फिर विषय आता है दोस्तों व्यवसाय अध्ययन दो सौ उन्नीस, ठीक है दोस्तों, इसका कोड जो है दो सौ उन्नीस। विषय है दोस्तों व्यवसाय अध्ययन, मतलब कि दोस्तों बिजनेस स्टडी में आप लोगों को पढ़ना, व्यवसाय, व्यवसायिक संरचना, सेवा क्षेत्र, व्यवसाय, बैंकिंग, बीमा, विक्रय कार्य एवं वितरण, विज्ञापन, विक्रय विक्रय, संवर्धन, उपभोक्ता जागरूकता, व्यवसाय में जीविका का महत्व, ये सारी चीज़ें आप लोगों को बिजनेस स्टडी में पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों नीचे में देख रहे हैं दोस्तों विषय गृह विज्ञान। गृह विज्ञान में आप लोगों को क्या क्या पढ़ना है तो आप लोग देख सकते हैं, इसका कोड 220 है। यहाँ पे देखिए सैद्धांतिक मतलब क्या होता है दोस्तों, आप लोगों को जो एग्जाम में जो क्वेश्चन थ्योरेटिकल जो क्वेश्चन है वो है, और प्रायोगिक का, प्रायोगिक का मतलब प्रैक्टिकल, ठीक है दोस्तों। प्रैक्टिकल अलग से होता है, आपको एक जो वो जो है एग्जाम नहीं होता, वो एग्जाम ही होता है, लेकिन दोस्तों वो जो आपको अपने स्कूल में स्टडी सेंटर में देने पड़ते हैं। यहाँ पे देखिए पहला जो है दोस्तों होम साइंस में गृह विज्ञान की अवधारणा का क्षेत्र, फिर दोस्तों सेकंड में है भोजन एवं पोषण, इसके बारे में आप लोगों को गृह प्रबंधन, फिर तीसरे चौथा में है मातृत्व सेवा एवं शिशु पालन, वस्त्रों की देखरेख एवं संरक्षण। इसी इसी दोस्तों पांचों टॉपिक से आप लोगों से गृह विज्ञान से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और आप लोग दोस्तों इसी को आप लोगों को पांचों टॉपिक को जो है गृह विज्ञान होम साइंस में आप लोगों को पढ़ना है। अब दोस्तों प्रायोगिक परीक्षा के लिए देख लीजिए गृह विज्ञान में यहाँ पे पहला जो है आप लोगों को पाक कला, दूसरा धुलाई कला, ये दोनों जो है इकाई वन इकाई टू, तीसरा देख लीजिए दोस्तों, तीसरा नहीं है, बस इसी दो इकाई से आप लोगों को दोस्तों एग्जाम में प्रैक्टिकल एग्जाम में होम साइंस के क्वेश्चन से पूछे जाएंगे, ठीक है दोस्तों। आप लोगों को पढ़ना भी इतना ही है, इतना ही जो है होम साइंस में आप लोगों को प्रयोग के लिए पढ़ना है। अब आइए दोस्तों नीचे देख लीजिए हमारा बेसिक कंप्यूटर। हाँ, कंप्यूटर आप लोगों ने अगर रखा है दोस्तों तो इसके कंप्यूटर से आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। कंप्यूटर की आधारभूत जानकारी, संख्या पद्धति, operating system, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel, Microsoft Access, internet, computer की भाषा, इतना कुछ आप लोगों को कंप्यूटर में पढ़ना है। उसके बाद आप लोगों को दोस्तों विषय भारतीय संस्कृति एवं विरासत, मतलब कि दोस्तों इंडियन कल्चर, कल्चर के बारे में पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। इसका दोस्तों बाईस कोड यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, संस्कृति एवं परिचय, भारतीय इतिहास, संस्कृति की विधि चरण, भारतीय भाषा साहित्य, भारतीय धर्म दर्शन, भारतीय कला, भारत में विज्ञान प्रौद्योगिकी, सामाजिक संरक्षण एवं परिवर्तन, भारतीय संस्कृति का ब्रह्मा प्रसार, भारत की विरासत, ये सारी चीज़ें आप लोगों को भारतीय संस्कृति में पढ़नी है। अब दोस्तों आप लोगों को नीचे आइए, अब यहाँ पे हम लोगों का क्या है, चित्रकला मतलब ड्राइंग। ड्राइंग में आप लोगों को थ्योरी में आप लोगों को पढ़ना है दोस्तों प्रयोग प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल के गुफा चित्र, सिंधु घाटी की सभ्यता, बौद्ध, जैन, हिंदू कला, ये सारी चीज़ें आप लोगों को चित्रकला में आप लोगों को पढ़नी है। प्रयोग में आप लोगों को कला परिचय, रंगों से परिचय, कला सामग्रियाँ, रेखाएं, आकृतियाँ, लेखन, वस्तु चित्रण, दृश्य चित्रण, वनस्पति, प्रणाली जगत, मानव आकृतियाँ, संयोजन, ये सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़नी है, ठीक है दोस्तों। तो यही है विषय, इतना ही है दोस्तों, आगे नहीं है। मतलब कि दोस्तों क्या है, हमारा टेंथ में जो सिलेबस है यही सारे सिलेबस हैं, ठीक है दोस्तों, आप लोगों को यही पढ़ने हैं, ठीक है दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों, मैं एक बार आप लोगों को दोबारा से देखा बता दिखा देता हूँ धीरे धीरे कि क्या क्या सब्जेक्ट है आप लोगों को, आप लोगों का जो है सिलेबस क्या क्या है। देखिए इस तरह से देख लीजिए, आराम से मैं दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तो आप लोगों ने देखा आपका सिलेबस क्या है, टेंथ एग्जाम का जो सिलेबस है, बिहार ओपन बोर्ड का जो सिलेबस है, आप लोगों ने देखा टेंथ एग्जाम का क्या क्या सिलेबस है, सारे सिलेबस आपको मैंने बता दिया, सारे सब्जेक्ट के आपको सिलेबस के बारे में आप लोगों को बता दिया मैंने। तो आशा करता हूँ दोस्तों जो भी विद्यार्थी जो है टेंथ का जो पढ़ाई कर रहे हैं, टेंथ का एग्जाम देने वाले हैं, तो आप लोगों को पता चल गया होगा दोस्तों किस किस सब्जेक्ट से क्या क्या टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और क्या क्या चीज़ हमको टेंथ टेंथ जो है टेंथ में पढ़ने हैं। ठीक है दोस्तों, तो यही सारी चीज़ें आप लोगों को टेंथ में जो दोस्तों बिहार ओपन बोर्ड में आप लोगों को पढ़ने हैं। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को सिलेबस से संबंधित सारी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों जानकारी पसंद आई हो तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। जितना हो सके दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे कि दोस्तों नए बच्चों को जानकारी मिले। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.